नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mahendra Dogney, motivational speaker और Life coach. और सबसे पहले तो आप सभी का दिल से शुक्रिया कि आप इन क्लासेस को बहुत ज्यादा पसंद कर रहे हैं और बहुत ज्यादा हमारे साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी जुड़ते जा रहे हैं। मतलब हमारी कम्युनिटी फटाफट 2000 लोगों की हो गई है। जितने लोग नए हैं, जिन्होंने टेलीग्राम कम्युनिटी को ज्वाइन नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां पर जाकर उसे ज्वाइन कर ले ताकि सारा होमवर्क, कुछ भी नया है, कुछ भी नए वीडियोस आ रहे हैं, वहीं पर आपको देखने को मिल जाएंगे। और यदि अभी तक आपने डीमेट अकाउंट नहीं खुलवाया है, फ्री डीमेट अकाउंट का लिंक है नीचे, वहां पर जाकर डीमेट अकाउंट भी खुलवा लीजिए ताकि आगे जब हम स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग सिखाएंगे तब आपको वहां से करना है, आसानी हो जाएगी। अब देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि ये जो है आपके सामने क्लास नंबर कौन सी दिख रही है, 4। जिन भी लोगों ने 1 2 3 कंप्लीट नहीं की है तो या तो हम यहां पर डलवा देते हैं, यहां से देख लीजिएगा 1 2 3 4, या फिर आप जाइएगा हमारे यूट्यूब का जो प्लेलिस्ट होता है ना, वहां पर शेयर मार्केट की एक प्लेलिस्ट बना दी है जहां पर 3 वीडियो आ चुकी है, ये चौथी वीडियो है। इतनी बात क्लियर हो गई होगी। तो आज हम शुरू करते हैं सबसे बढ़िया वाला चैप्टर। 3 चैप्टर खत्म कर चुके हैं, कौन कौन से फटाक से रिवाइज कर लेते हैं। पहला डाउ थ्योरी, जहां पर हमने मार्केट का स्ट्रक्चर सीखा था कि मार्केट कैसे ऊपर जाता है, कैसे नीचे आता है। ऊपर जाएगा तो नीचे कैसे आएगा ये कैसे पता चलेगा, और नीचे आता है तो ऊपर कैसे जाएगा ये भी पता चल जाएगा। दूसरा जो चैप्टर पढ़ा था हमने वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। उसमें हमने क्या सीखा था, उसमें हमने सीखा था सपोर्ट और रेजिस्टेंस को बनाना, ट्रेंड लाइन में बनाना, मतलब सब ट्रेंड लाइन में सपोर्ट और रेजिस्टेंस को बनाना ऊपर और नीचे की ओर, और इस प्रकार से बनाना है ना, ये हमने सीखा था। मतलब एक बार यदि मुझे रिवाइज करवाना है तो इस प्रकार से देखा था हमने, इस प्रकार से देखा था हमने, और ऐसे भी देखा था हमने। ये सब याद होगा, जिसको याद नहीं है मतलब उन्होंने वीडियो नहीं देखा है या ठीक से नहीं देखा है, होमवर्क नहीं किया है। तो तीसरा वाला जो चैप्टर था उसमें क्या सिखाया, बढ़िया बढ़िया कैंडलस्टिक पैटर्न, कौन कौन से, बुलिश, बेरिश और न्यूट्रल वाले कैंडलस्टिक पैटर्न हमने सिखाए थे। और आज हम सबको मिलाकर क्या सीखने वाले हैं, chart pattern सीखने वाले हैं। तो ये क्लास नंबर 4 है, मैंने रिवाइज करवा दिया है। सबसे पहले वही प्रणाम गुरुदेव को, क्या है हमारी जो कम्युनिटी है, क्या नाम है उसका, अ मॉन्क ट्रेडर, है ना। मतलब हम एक मॉन्क की तरह ट्रेड करेंगे, ट्रेड लाइक अ मॉन्क। क्यों? क्योंकि उनमें पेशेंस होता है, उनमें लालच नहीं होता है, वो काम स्थिति में हर चीज का डिसीजन लेते हैं, और ऐसी बहुत सारी खूबियां होती है एक मॉन्क के अंदर। तो हमको उन खूबियों को अपने अंदर उतारना है ताकि हम शेयर मार्केट की जो जर्नी है, जो प्रभु है, उनको प्रसन्न कर पाए। चलिए आज की क्लास की शुरुआत होती है यहां से। आज हम क्या सीखने वाले हैं, chart pattern. अब देखिए दो टाइप के chart pattern होते हैं, एक होता है बेसिक chart pattern, है ना, जो आज हम सीखने वाले हैं, और एक होता है एडवांस वाला, जो कि हम प्राइस एक्शन का जब कोर्स करेंगे हम एक कोर्स नहीं करने वाले हैं। जिन भी लोगों को ये गलतफहमी है कि सिर्फ और सिर्फ यही एक कोर्स है, बिल्कुल नहीं। जो शेयर मार्केट का जो क्लासेस है उसके अंदर बहुत सारे कोर्सेस होने वाले हैं। मतलब यहां पर आपको एडवांस कोर्स मतलब प्राइस एक्शन का भी कोर्स मिलेगा, फिबोनाची का भी कोर्स मिलेगा, एलियट वेव का भी कोर्स देंगे, डिमांड सप्लाई वाला कोर्स भी देंगे। टाइम लगेगा भैया, दो तीन महीना, चार महीना, छह महीना लग जाएगा, लगने दो, लेकिन अच्छे से सीखो, इस बात को देख लेना। अच्छा, यदि मेरी आवाज मतलब आपको ऐसा लगता है कि मैं थोड़ा सा धीरे बोल रहा हूं तो आप उसको 1.25x पे कर लीजिएगा ताकि फटाफट आपको समझ में आता रहे, आपका भी टाइम खराब ना हो। चलिए अब यहां पर देखिएगा चार्ट पैटर्न्स। तो सबसे पहले हमें समझना है कि Chart Pattern होते क्या है। देखो, स्टॉक की कीमतें कभी-कभी स्थिर नहीं रहती है। तो चार्ट क्या देखता है हम कि कोई भी इंडाइस हो गया या चार्ट हो गया या कोई भी स्टॉक मार्केट का स्टॉक हो गया, उसकी प्राइस हमेशा स्थिर नहीं रहती है, एक जैसी नहीं रहती है। कभी वो ऊपर जाती है, कभी वो नीचे जाती है, कभी वो साइड में रह जाती है, तो कभी भी एक जैसी नहीं रहती है। ठीक है, वो एक ट्रेंड में चलती है। कौन कौन से ट्रेंड फटाफट बता दो। अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड या फिर साइडवेज ट्रेंड, तीन ही ट्रेंड होते हैं, सबको पता है ये बात, हम सिखा कर लाए हैं। ठीक है, तो ये सबसे पहली चीज होती है। शेयर बाजार और कीमतें मतलब जो ट्रेंड होता है और इन्वेस्टर और ट्रेडर्स की भावनाओं या अपेक्षाओं से संचालित होती है। मतलब कौन संचालित करता है, कौन प्राइस को ऊपर ले जाता है या नीचे ले जाता है, हम जैसे लोग या फिर बड़े इंस्टीट्यूशंस। इसलिए कोई भी ट्रेंड हमेशा एक जैसा नहीं रहता है, ये हमने पहले ही देखा है। ये आपको हमेशा याद रखना है कि यदि कोई चीज अप ट्रेंड में चल रही है तो वो डाउन ट्रेंड में भी आएगी, डाउन ट्रेंड में चल रही है तो फिर वो अप ट्रेंड में भी जाएगी या फिर साइडवेज भी हो सकती है, ये बात याद रखना है। तो इनके थ्रू जो है मार्केट चलता है। टेक्निकल चार्ट्स इन बदलते व्यवहारों को पैटर्न या फॉर्मेशन के रूप में दर्शाते हैं। मतलब ये चार्ट क्या होते हैं, जब मार्केट ऊपर जाएगा ना या फिर नीचे जाएगा या साइड में रहेगा तो कुछ ये चार्ट का पैटर्न बनाएंगे, कुछ हरकतें करेंगे, कुछ डिजाइन बनाएंगे, और कौन-कौन सी डिजाइन बनेगी वही होते हैं चार्ट के पैटर्न, और वही देखकर हम ट्रेड करते हैं। अभी तक क्या होता होगा, आप सोचते होंगे ये कब लेना है, ये कब बेचना है, कब पता चलेगा ऊपर जाएगा, कब पता चलेगा नीचे जाएगा। आज के इस वीडियो से ही सारी चीजें कंफर्म होगी। यदि आपने डाउ थ्योरी कंप्लीट कर ली है, यदि आपने सपोर्ट रेजिस्टेंस कंप्लीट कर लिया है, यदि आपने कैंडलस्टिक कंप्लीट कर लिया, तीन चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, तो आज आपको पता चलेगा कब खरीदना है, कब बेचना है, क्या टारगेट रखना है, सब कुछ आज बता देंगे। चलिए तो अब देखते हैं चार्ट पैटर्न्स के बारे में। ये देखिए, chart patterns are mainly categorize into दो ही भागों में बांटा गया है चार्ट पैटर्न्स को। जितने भी Chart Pattern होंगे ना वो सिर्फ दो ही चीजों में काम आएंगे। कैसे? देखो भैया, या तो हम उसमें क्या ढूंढेंगे, रिवर्सल पैटर्न देखने के लिए Chart Pattern को ढूंढा जाता है, या चार्ट पैटर्न्स में रिवर्सल ट्रेंड जो होते हैं ना, जो ट्रेंड चल रहा है उसका रिवर्सल को ट्रेड करते हैं हम। अभी बताने वाला हूं, टेंशन मत लेना। आप लोगों ने बड़ी तारीफ की है मेरी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि मैं बहुत आसान से शब्दों में समझाता हूं, क्योंकि एक्चुअल में क्या था, जब मैं छोटा था एट क्लास नाइन क्लास, तब मुझे ही समझ नहीं आती थी मैथ्स, रीजनिंग, मतलब जो मैथ्स होता था वो मुझे बिल्कुल समझ नहीं आता था। जब मैं बड़ा हुआ नाइन्थ क्लास में कंपटीशन एग्जाम की क्लासेस शुरू की ना, तब मुझे पता चला कि यार ये जो टीचर्स पढ़ाते थे उस लैंग्वेज से मुझे समझ नहीं आता था। तो मैंने अपने लिए उस मैथ्स को ईजी किया और फिर टेंथ क्लास में टॉप किया। तो मुझे ये पता चला कि टीचिंग के बहुत सारे अंदाज हो सकते हैं और जरूरी नहीं कि हर बच्चे को एक हाईली वाला जो वर्जन होता है टीचर का उससे समझ में आए, क्योंकि कई बार हमको बहुत नीचे जाके भी पढ़ाना पड़ता है या समझना पड़ता है। तो सिंपल सी चीज है कि सबसे पहले हम चार्ट पैटर्न्स में क्या ढूंढेंगे, रिवर्सल पैटर्न। कैसे मैं बता रहा हूं, दो मिनट लगेगा बस। और दूसरा क्या ढूंढेंगे, कंटिन्यूएशन पैटर्न। क्यों जरूरी है, कैसे करना है, अभी बता देता हूं। बस ये दो बात याद रखो कि chart pattern मेनली जो है दो चीजों के लिए बने हैं या दो चीजें हमको ढूंढना रहेगा उनमें। क्या, पहला रिवर्सल वाले पैटर्न ढूंढने होंगे, है ना, रिवर्सल वाले, और दूसरा कंटिन्यूएशन वाले। अब मैं आपके डाउट मिटाई देता हूं, चलो इसी वाले पेज पे मिटा देता हूं, आगे जाके सीखने में आसानी होगी। मैं कह रहा हूं रिलायंस ऐसे ऐसे भाग रहा है, ऐसे ऐसे भाग रहा है, ऐसे ऐसे भाग रहा है, लेकिन आपको अब लगने लगा है कि डाउ थ्योरी आ गई है और अब ये डाउन ट्रेंड में आएगा, मतलब नीचे वाले ट्रेंड में आएगा। तो आप क्या ढूंढोगे, जिन्होंने डाउ थ्योरी देखी उनको पता है, अब ये हायर हाई बना रहा था, अब लोअर लो बनाएगा, है ना, लोअर लो लोअर हाई बनाएगा। तो यहां पर ऐसा क्या होगा कि आप रिवर्सल को ट्रेड करेंगे। रिवर्सल मतलब अभी ये ऊपर जा रहा था पर आपको ऊपर ट्रेड नहीं करना है, आप चाहते हैं कि मैं नीचे गिरेगा ना तब ट्रेड करूंगा, और आपको पता भी चल गया डाउ थ्योरी से कि अब नीचे गिरने वाला है। तो यहां पर डाउ थ्योरी तो वायलेट होगी ही, लेकिन कुछ स्ट्रक्चर भी बनाएगी और वो स्ट्रक्चर को ही हमको पहचान के ट्रेड करना है। कहां पर एंट्री होगी, कहां पर एग्जिट होगी, मतलब हमने मोटा मोटा तो देख लिया था ना कि डाउ थ्योरी चेंज होगी तो हमको पता चल जाएगा, लेकिन अब वहां पर क्या ऐसा पैटर्न बनेगा कि हम रिवर्सल को ट्रेड करेंगे। तो पहला हो गया ऊपर जाती हुई चीज है, वो नीचे कैसे आएगी, वहां के पैटर्न ढूंढना है, है ना, रिवर्सल। अब कोई चीज नीचे आ रही है और वो ऊपर जाएगी तो हमको इसको भी तो देखना है, तो ये भी क्या हो गया, रिवर्सल। मतलब हम पहले पैटर्न कौन से सीखेंगे, रिवर्सल वाले पैटर्न पहले सीखेंगे, और उसके बाद क्या देखेंगे, कंटिन्यूएशन वाले पैटर्न देखेंगे। कैसे कि भैया रिलायंस आया यहां पर, यहां तक आ गया, अब आपको लग रहा है यार और ऊपर जाएगा ये तो, तो और ऊपर जाएगा तो यहां पर कुछ ऐसा बनाएगा कि इसके बाद वापस से ऊपर जाने लगेगा, यहां पर कुछ ऐसा बनाएगा फिर इसके बाद फिर से ऊपर जाने लगेगा। इसको कहते हैं कंटिन्यूएशन वाले पैटर्न। तो कितने प्रकार के पैटर्न होंगे, दो ही प्रकार के पैटर्न होंगे। एक तो हम ट्रेड करेंगे रिवर्सल को कि कोई चीज ऊपर जा रही है वो नीचे आएगी, या नीचे जा रही है वो ऊपर जाएगी। क्या हो गया, प्राइस रिवर्स हो गया ना, इसलिए इसका नाम रिवर्सल रखा। क्यों रखा, क्योंकि ऊपर जाती हुई चीज है, यदि वो नीचे आएगी तो हम ट्रेड करेंगे और नीचे आती हुई चीजें ऊपर जाएगी तब हम ट्रेड करेंगे। तो ये रिवर्सल हो गया। और कंटिन्यूएशन किसको बोलेंगे, ऊपर ही जा रही है फिर रुकी फिर और ऊपर गई तो हम उसको ट्रेड कर लेंगे, नीचे आ रही है फिर थोड़ी देर रुकी फिर नीचे आ गई तो हम इसको क्या बोलेंगे, कंटिन्यूएशन बोलेंगे। तो किसके किसके रिवर्सल होंगे, बुलिश के रिवर्सल होंगे बेरिश में, बेरिश के रिवर्सल होंगे बुलिश में। और कंटिन्यूएशन में क्या होगा, कोई चीज बुलिश में चल रही होगी, थोड़ी देर वेट करेगी फिर और बुलिश में जाएगी तो उसको ट्रेड करेंगे। अब चलो देखते हैं आगे क्या लिखा है। रिवर्सल Chart Pattern किसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, शायद डेफिनेशन।
पैटर्न जब प्रकट होते हैं संभावित रूप से मौजूदा ट्रेंड को रिवर्स कर देते हैं। ये अभी सिखा के मैं आ गया हूं, ये डेफिनेशन है। मतलब इसमें यही समझाया है कि यदि कोई चीज ऊपर जा रही है तो अब वो नीचे आएगी, है ना, ये सिंपल सी चीज है। इसके बाद कंटिन्यूएशन Chart Pattern क्या होते हैं? ये पैटर्न दर्शाते हैं कि मौजूदा ट्रेंड जारी रहने की संभावना है। मतलब कोई चीज ऊपर जा रही है तो और ऊपर जाएगी, उसको बोलेंगे कंटिन्यूएशन। समझ में आ रहा है? बहुत सिंपल है। चलो अब आ जाते हैं हम इसके यूजेस। चार्ट पैटर्न्स आपको संभावित रिवर्सल या कंटिन्यूएशन की पहचान करने में मदद करते हैं। मतलब इसके काम क्या है, मतलब हम Chart Pattern सीखे क्यों? क्योंकि हमें ये ये बताएगा कि कोई चीज कब कहां जा रही है, ये हमको एग्जैक्टली चार्ट पर दिखने लगेगा। जो लोग नए हैं उनको तो बड़ा मजा आने वाला है। ये आपको प्राइस टारगेट और संभावित रिवॉर्ड्स क्या होगा, मतलब रिस्क टू रिवॉर्ड होता है ना, वो रिवॉर्ड क्या लेना है वो भी बताएंगे। चलिए अभी हम आ जाते हैं सबसे पहले Chart Pattern के टाइप पर। देखो कुछ जो Chart Pattern होंगे वो कैसे होंगे? बुलिश रिवर्सल पैटर्न, ये किसके लिए होंगे? जिसको नीचे का ट्रेड लेना होगा, बैर का ट्रेड लेना होगा, है ना। तो इसलिए इसका नाम क्या रखा हमने? बुलिश रिवर्सल पैटर्न, क्योंकि कोई चीज ऊपर जाती होती है और वो रिवर्स होगी, है ना। जब ऊपर जाती चीज रिवर्स होगी तो क्या होगी? बैर, मतलब वो चीज नीचे आएगी। इसके अलावा देखो इसके नाम भी देखेंगे। इसके अलावा पहला हो गया ये, सेकंड हो गया ये, इसका नाम क्या है? Bearish reversal pattern. Bearish reversal मतलब कोई चीज नीचे जा रही होगी फिर वो ऊपर आएगी, तो बैरिश मतलब नीचे की ओर जा रही थी अब वो रिवर्स हो गई, तो बैरिश रिवर्सल पैटर्न हो गया। ये बुल के लिए रहेगा जो ऊपर की ओर ट्रेड लेगा। और तीसरा क्या होता है? कंटिन्यूएशन पैटर्न, मतलब ऊपर जा रहा है तो और ऊपर जाएगा, नीचे जा रहा है तो और कंटिन्यू करेगा, नीचे ही जाएगा, उसको बोलेंगे कंटिन्यूएशन पैटर्न। अब इसमें देखो अभी बेसिक सिखा रहा हूं मैं आपको, तो बेसिक जो सबसे इंपॉर्टेंट पैटर्न है सिर्फ मैं वो सिखाऊंगा। जब हम एडवांस क्लास में जाएंगे, प्राइस एक्शन वाली क्लास में जाएंगे, तब हम बहुत सारे और पैटर्न देखेंगे, बहुत सारे पैटर्न देखेंगे। लेकिन अभी बहुत खिचड़ी पकाने से कोई मतलब नहीं है, जो सबसे मेन है, सबसे इंपॉर्टेंट है, उनको सीखते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले क्या सीखेंगे हम? बुलिश रिवर्सल पैटर्न्स। इसमें कितने पैटर्न है? सिर्फ तीन ही पैटर्न है। पहला क्या है? हेड एंड शोल्डर पैटर्न। नाम देख के घबराना मत, बड़ा ही आसान है। डबल टॉप पैटर्न और कप एंड हैंडल पैटर्न, तीन पैटर्न होते हैं बुलिश रिवर्सल में अभी बेसिक के लिए। बैरिश रिवर्सल पैटर्न में क्या होता है? सबसे पहले वही होता है रिवर्सल हेड एंड शोल्डर, मतलब उल्टा। ये वाला जो है ना, ये हेड एंड शोल्डर है ना, इसका उल्टा हो जाएगा ये वाला। और डबल टॉप, डबल टॉप तो ये क्या हो गया? डबल बॉटम। यहां पर, यहां पर बॉटम लिखा आएगा, ये गलत लिख दिया है, यहां पर टॉप नहीं आएगा, यहां पर बॉटम लिखाएगा। ये डबल टॉप, डबल टॉप ऊपर बनता है और ये डबल बॉटम नीचे बनेगा। चलो कोई बात नहीं। यहां पर कंटिन्यूएशन पैटर्न, कंटिन्यूएशन में क्या आ जाएगा? फ्लैग एंड पोल पैटर्न। अब घबराने की जरूरत नहीं है, प्रैक्टिकली सब कुछ पैटर्न देखते हैं और उसको कैसे ढूंढेंगे ये भी देखते हैं, और उसके बाद आपको प्रैक्टिस करना होगा। चलो सबसे पहले देखते हैं बुलिश रिवर्सल पैटर्न।
सबसे पहले तो ये देख लो, ये वाली मार्केट कहां जा रही थी, धीरे धीरे करके ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ऐसे ऐसे करके मार्केट कहां जा रही थी, ऊपर जा रही थी। अब ऊपर जा रही थी तो आपको मैंने एक बहुत बड़ा मंत्र दिया है, वो मंत्र क्या है कि कोई भी मार्केट कुछ भी कर ले, कोई भी स्टॉक कुछ भी कर ले, वो हमेशा एक चाल में नहीं चलेगा। बुलिश है तो बेरिश भी होगा, बेरिश है तो बुलिश भी होगा, या फिर साइडवेज भी जाएगा। मतलब मार्केट हमेशा एक जैसा नहीं रहता है। तो ये चीज बुलिश थी, उसके बाद बेरिश हुई। अब ये बेरिश हुई तो हमारा डाउ थ्योरी तो अप्लाई हो ही रहा था, वहां से तो हम पहचान ही जाते ना। देखो higher high higher high higher बनाया यहां तक, हायर हाई, ये लो बनाया, इसके बाद ये वाला इससे हाई नहीं गया। तो सबको पहली वाली क्लास याद होगी, कुछ भी भूल जाना, अपनी मेमोरी भूल जाना, कुछ भी कोई बीमारी हो जाए सब भूल जाना, लेकिन डाउ थ्योरी को मत भूलना, क्योंकि वही स्टॉक मार्केट की जान है और जिन्होंने वो क्लास देखी है उनको पता है कि कितनी बड़ी जान है। तो एक तो हम अपनी डाउ थ्योरी से पहचान लेंगे कि भैया लोअर लो बनाने लगा तो अब नीचे आएगा, लेकिन यदि पैटर्न में देखना है तो फिर किस पैटर्न में देखेंगे, तो वो हो जाएगा कौन सा पैटर्न, ये हो जाएगा हेड एंड शोल्डर पैटर्न। इसको हेड एंड शोल्डर क्यों कहते हैं, क्योंकि ये दिखने में थोड़ा सा एक ये शोल्डर हो गए, ये दो कंधे, शोल्डर, ये दो कंधे हो गए, और ये हेड सिर की तरह दिखता है, ये हेड की तरह दिखता है, इसलिए इसका नाम रख दिया हेड एंड शोल्डर पैटर्न। अब ये पैटर्न दिखने में कैसा होता है, हेड और दो शोल्डर की तरह, मतलब उसमें ये ये वाला एक शोल्डर बना, ये नीचे गया, ये वाला एक हेड बना, फिर नीचे आएगा मार्केट, फिर थोड़ा सा ऊपर बना के एक और शोल्डर बनाएगा और उसके बाद ये नीचे की ओर गिरेगा। अब आपका होमवर्क क्या रहेगा कि आपको अलग अलग चार्ट में डे में लगाकर रिलायंस हो गया, एचडीएफसी हो गया, एसबीआई हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, इन सभी में डे की कैंडल लगा के देखना है कब कब हेड एंड शोल्डर बने और कब कब उसके बाद मार्केट गिरा। ठीक है, तो ये हो गया हेड एंड शोल्डर पैटर्न। अब हेड एंड शोल्डर में क्या होता है, ये जो शोल्डर होते हैं, ये वाले जो शोल्डर होते हैं, इसकी जो विक है या ये वाली जो विक है, तो इसे कॉमन एरिया मिलाकर एक लाइन खींच लेते हैं। हेड एंड शोल्डर का पैटर्न तो बन ही गया है, वो तो हम समझ ही चुके होंगे। अब हम जब भी यहां से मार्केट नीचे आएगा, कब ट्रेड कब करना है इसको ये बता रहा हूं। जब भी मार्केट यहां से नीचे आएगा और इसके नीचे ट्रेड करने लगेगा हमारी इस लाइन के, मतलब ये जो शोल्डर वाली लाइन होगी ना, ये जो शोल्डर बने हैं इसकी जो नीचे वाली लाइन होगी, ये जो खींची हुई है, तो इस लाइन के नीचे जब भी ट्रेड करने लगेगा तब हम इसको एंट्री लेंगे। यहां पर एंट्री कब लेना, एग्जिट कब लेना, वो सब रिस्क मैनेजमेंट ये सबको सिखाएंगे, पर अभी सिर्फ पैटर्न समझ लो कि हेड एंड शोल्डर पैटर्न बोलते किसको है और इसका रिवॉर्ड कितना होगा। यहां से लेके यहां तक की जो लेंथ होगी ये भी हम आपको अंदर जाकर बताएंगे, लेकिन वो बाद में बताएंगे, लेकिन अभी मोटा मोटा सीख लीजिए। यहां से लेके यहां तक की जो भी लंबाई होगी उसको हम कॉपी कर देंगे और उसको रख देंगे यहां से लेके यहां तक, और उसका टारगेट, मतलब इसका जो टारगेट होगा नीचे गिरने का वो इतना होगा, मतलब इसकी लंबाई के बराबर ही ये माना जाता है कि ये गिरता है, तो इतना इसका टारगेट हो जाएगा। बड़ा ही सिंपल है। नाम क्या है इसका, हेड एंड शोल्डर पैटर्न। ये कौन सा पैटर्न है, ये है bullish reversal pattern. Bullish reversal मतलब पहले मार्केट ऊपर जा रहा था फिर रिवर्स हो गया, बेरिश में बदल गया, इसलिए इसको बोलते हैं बुलिश रिवर्सल। कंफ्यूज मत होना नाम में, नाम में कुछ नहीं रखा है, आप पैटर्न को फॉलो करेंगे आपको समझ में आ जाएगा। चलो अगला देखते हैं, अगला जो पैटर्न है उसको बोलते हैं डबल टॉप पैटर्न। सबसे फेमस पैटर्न, पैटर्न है ये, सबसे बढ़िया पैटर्न है ये ट्रेड करने के लिए और सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। देखो क्या होगा, मार्केट वही फिर अप ट्रेंड में होगा, ऊपर की ओर जाएगा, ठीक है। अब डाउ थ्योरी जिसको आती है वो ऐसे ही पहचान जाएगा ना, क्योंकि अगला वाला हाई नहीं बना है, लो बन गया तो मार्केट नीचे आएगा। लेकिन जिन लोगों को डाउ थ्योरी समझ में नहीं आती हो या फिर एक पैटर्न ही ढूंढना है, पैटर्न ढूंढकर ही ट्रेड करना है, तो वो क्या करेगा, डबल टॉप देखेगा। क्या हुआ डबल टॉप, ये वाला जो है यहां से लाइन खींच दी हमने, क्योंकि मान लो हमको फ्यूचर में ये सब नहीं पता कि आगे ये सब होने वाला है, तो हमने क्या किया, यहां पर एक लाइन खींच दी और यहां पर नीचे गया तो वेट किया कि ये यहां पर आएगा। हमने इंतजार किया कि मार्केट यहां पर आएगा और उसके बाद हम एक लाल कैंडल बनने का इंतजार करेंगे और उसके बाद मार्केट नीचे गिरेगा। अब देखिए इसमें कहते क्या है कि जब डबल टॉप बन जाए, इसको डबल टॉप पैटर्न भी कहते हैं या एम पैटर्न भी कहते हैं। देखो ये दिखने में एम है ना, महेंद्र, मेरा नाम का एम दिख रहा होगा आपको यहां पर, तो इसको एम पैटर्न या डबल टॉप पैटर्न कहते हैं। तो यहां पर ऐसा कहा जाता है कि ये वाला जो ये वाला जो हिस्सा है, ये जो एम बनता है उसका ये वाला जो हिस्सा है इस प्रकार से, तो यदि आपको एग्रेसिव एंट्री करनी है तो आप इसी वाली लाल कैंडल में एंट्री कर सकते हैं, लेकिन अभी ऐसा नहीं करना है, अभी आपको सीखना है। तो आपको बता दूं कि इसकी एंट्री कहां बनती है। ये वाली जो लाइन होती है इसके नीचे जब मार्केट ट्रेड करने लगे, मतलब इस वाले लो के नीचे जब मार्केट ट्रेड करने लगे, तब आपको इस वाली कैंडल में एंट्री लेना है। और इसका टारगेट क्या रखते हैं, तो टारगेट फिर वही बात आ गई कि यहां से लेके यहां तक की हम लंबाई निकालते हैं। वो लंबाई निकालने का एक इंडिकेट वो होता है, टूल होता है, हम उससे बता देंगे आपको। तो उससे हम यहां से यहां तक की लंबाई निकालते हैं और उसको कॉपी करके हम यहां पे रख देते हैं। तो इसका टारगेट जितना ये वाली लंबाई रहेगी उतना ही हमको यहां पर टारगेट लेना होता है, ये जनरली माना जाता है। लेकिन जब हम प्राइस एक्शन का एडवांस कोर्स करेंगे ना, तब वहां पर इन सब चीजों की जरूरत नहीं पड़ेगी कि टारगेट कैसे निकालना है कैसे नहीं। फिर वो हम बहुत एडवांस लेवल की चीज सिखाएंगे, वहां पर आपको बहुत ही आसानी से पता चल जाएगा कि टारगेट क्या होगा। लेकिन एक सामान्य दृष्टिकोण से जो नए बच्चे हैं उनको सिखाने के लिए बता रहा हूं कि इस प्रकार से इसको करते हैं। इसको क्या बोलते हैं, डबल टॉप पैटर्न। सिंपल है, आपको समझ में आ गया होगा। जब मार्केट ऊपर की ओर जाएगा, नीचे आएगा, लेकिन अगले वाले हाई को नहीं तोड़ पाएगा और यहीं से रिवर्स हो जाएगा, उसको कहेंगे डबल टॉप पैटर्न। चलो अगला देखते हैं, ये भी है बुलिश रिवर्सल, क्योंकि बुलिश था पहले, higher high higher high higher high ऊपर बना रहा था, लेकिन ये लो बनाया, उसके बाद ये लोअर लो बनाने लगा, है ना, ऊपर नहीं जा पाया मार्केट, इसलिए इसको क्या कहेंगे हम, डबल टॉप। तीसरा जो पैटर्न है वो आपको दिखाते हैं यहां पर। ये एक्चुअल में बुलिश रिवर्सल पैटर्न नहीं कहेंगे, इसको सिंपली हम कप एंड हैंडल पैटर्न ही कहते हैं। इस बात को याद रखिएगा। मार्केट में इसमें क्या ध्यान देने वाली बात है, जैसे पिछले जो दो पैटर्न थे उसको पांच मिनट, पंद्रह मिनट, एक घंटा, दिन, वीकली कभी भी देख सकते हैं और वो हर हमेशा काम करता है। लेकिन ये वाला जो पैटर्न है वो थोड़ा सा स्पेशल है। इसको आप जितने बड़े टाइम फ्रेम में देखेंगे और उसका जब ब्रेकआउट होगा तो इसका रिजल्ट जो है वो सबसे बेस्ट होता है। मतलब कई सारे लोग इसको ट्रेड करने के लिए महीनों या सालों इंतजार करते हैं और अपनी लाइन चार्ट बना के रखते हैं कि ये जिस दिन पैटर्न बना और उस दिन हमने ट्रेड किया, चाहे वो एक साल में हो, पांच साल में हो, दस साल में हो, वो स्टॉक जब भी इससे निकलेगा ये धूम मचाने वाला है। ये एक ऐसा पैटर्न है, मतलब इस पैटर्न को हर दिन यूज नहीं करते हैं हम, जनरल जनरल दिनों में इनको यूज नहीं करते। इसे कहते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न। इसको देखा जाता है वीकली या मंथली टाइम फ्रेम में, जितने बड़े टाइम फ्रेम में देखेंगे और जब ये फटेगा तब बहुत पैसा देके जाएगा। कैसे होता है इसमें एक्चुअल में मार्केट ना बैरिश बैरिश होता है, तो इसको एक सेकंड के लिए बुलिश रिवर्सल नहीं कहेंगे, बैरिश रिवर्सल इसको कह सकते हैं, है ना। ये जो लिखा है इसको आप इग्नोर करिएगा थोड़ा सा। अब देखिएगा इस, ये दिखता कैसे है, ये दिखता है कप की तरह, मतलब ये देखिए कप की तरह और उसके बाद एक छोटा सा इसका हैंडल बनेगा पकड़ने के लिए, इसलिए इसको कप एंड हैंडल पैटर्न कहते हैं। ये मैं फिर से दिखा देता हूं कैसे। जैसे यहां से मार्केट चला और बहुत समय नीचे नहीं जा रहा, ये ऐसे राउंड बन रहा है, घूम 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 रहा है, और यहां ब्रेकआउट देने के लिए आई था लेकिन दिया नहीं, और फिर नीचे थोड़ा सा आया और फिर ये ऐसे करके ऐसे आया। तो ये क्या हुआ, इसको बैरिश रिवर्सल जरूर कह सकते हैं आप कि मार्केट नीचे था, थोड़ा बैर में था, और उसके बाद इसने इस प्रकार का एक कप बनाया, उसके बाद हैंडल बनाया, और जिस दिन यहां से ब्रेकआउट करेगा उस दिन तो मान लीजिए कि छप्पर फाड़कर आपको पैसे मिलेंगे। देखो यहां पर एक कोई स्टॉक लगा हुआ है, हमारी टीम ने निकाला है, और यहां पर देखो पता नहीं कितने महीनों से या सालों से यहां पर ये कप एंड हैंडल पैटर्न बना रहा था, और जैसे ही इसने ब्रेकआउट दिया है, आप कैंडल का साइज देखिए, कैंडल के साइज देखिए, मतलब किस रफ्तार से दो तीन दिन में, चार दिन में ये मार्केट इतने पॉइंट भाग गया होगा कि किसी ने इमेजिन भी नहीं किया होगा, कोई सोच भी नहीं सकता है। तो ये फायदा है कप एंड हैंडल पैटर्न का, है ना। कैसे दिखता है, एक कप की तरह शेप बनाता है, फिर एक उसका हैंडल जो हत्था होता है ना पकड़ने वाला, उसकी तरह एक शेप बनाता है। इस बात को याद रखिएगा। अब जो अगला पैटर्न है वो पैटर्न है बैरिश रिवर्सल पैटर्न। तीन पैटर्न हम देख चुके हैं, अब देखते हैं बैरिश रिवर्सल पैटर्न, जिसमें दो पैटर्न आएंगे। एक होगा inverted head and shoulder. Head and shoulder एक अभी हमने ऐसा वाला देख के आए थे, है ना, ये वाला अभी देखा था, इसको बोलते हैं हेड एंड शोल्डर। लेकिन ये कौन सा रिवर्सल था, बुलिश का रिवर्सल था। मार्केट ऊपर जा रहा था, उसके बाद रिवर्स किया, तो इसको बुलिश रिवर्सल बोलते हैं, है ना, कि नीचे की ओर आएगा। इसको क्या बोलेंगे, बैरिश रिवर्सल पैटर्न। क्या नीचे जा रहा था मार्केट, नीचे जाने के बाद अब ऊपर जाने लगा, तो हम कैसे पता लगाएंगे कि कैसे ऊपर जाएगा और कहां से ट्रेड करना है, तो वही देखना है कि क्या करेगा, ये एक शोल्डर बनाएगा, फिर एक हेड बनाएगा, उसके बाद फिर से एक शोल्डर बनाएगा, और उसके बाद जब ये निकलेगा तो का, काफी अच्छी रफ्तार से निकलेगा ऊपर की ओर, और ये आपको एक बड़ा टारगेट यहां पर देकर जाएगा। फिर से वही बात है कि इसके जो शोल्डर होते हैं, ये जो शोल्डर है या ये वाले जो शोल्डर है, उनकी यहां पर आपको एक लाइन खींचना होगा इस प्रकार से, और जब भी ब्रेकआउट देगा ये इस प्रकार से यहां से ब्रेकआउट दिया तो यही इसकी लेंथ रहेगी, और इसी को आपको ऊपर इस प्रकार से मापना होगा, और ये लगभग इतना ही जितना इसकी लेंथ रहेगी ना उतना ये प्रैक्टिकली टारगेट देगा आपको। ये बहुत ही सिंपल सी चीज है। तो ये वाली बात याद रखिएगा कि कौन सा पैटर्न है, ये है रिवर्सल पैटर्न, और कौन सा रिवर्सल है, ये बैर को बुल में बदलेगा ये वाला पैटर्न। इसको क्या कहते हैं, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर, है ना। जो प्रैक्टिकली है वो ज्यादा से ये यूज किया जाता है। अभी हमने क्या देखा था, डबल टॉप।
हमने ऐसा देखा था डबल टॉप, यहां पे लाइन खींच के उसको मिलाते थे, डबल टॉप बनाते थे, है ना, इसको यहां पर ट्रेड करते थे। लेकिन अभी हम बेरिश रिवर्सल देख रहे हैं कि नीचे आया और फिर मार्केट ऊपर जाएगा, तो यहां पर क्या पैटर्न बना, डबल बॉटम, डबल बॉटम, या फिर इसको क्या कहेंगे, डब्ल्यू पैटर्न भी हम कह सकते हैं, कोई शंका वाली बात नहीं है। देखिए मार्केट नीचे आ रहा था, ऊपर गया थोड़ा सा, थोड़ा सा नीचे गया और ऊपर आ गया। ये देखिए डब्ल्यू पैटर्न या फिर डबल बॉटम पैटर्न बन गया। और उसके बाद मार्केट देखिए कितना ज्यादा यहां से ऊपर चला गया। तो यहां से हम पहचानेंगे कि ऊपर मार्केट कब जाएगा, इसको हम ट्रेड करेंगे। टारगेट क्या होगा, वही यहां से लेके यहां तक की, मतलब यहां पे एक लाइन खींच लेंगे, यहां से लेके यहां तक की जो लंबाई होगी उसको हम यहां से लेके यहां तक लगाएंगे और उतना तो कम से कम टारगेट देगा ही, ऐसी हम उम्मीद करेंगे। जो एग्रेसिव एंट्री करते हैं जो लोग, वो इसी वाली कैंडल्स को देखकर पहचान लेते हैं कि अभी डबल बॉटम का फॉर्मेशन हो गया है, अभी इसको क्रॉस करेगा। लेकिन अभी आपको ऐसा नहीं करना है, यहां पर एक लाइन लगाना है और जब ये वाली कैंडल से फॉलोअप आ जाएगा, मतलब उस कैंडल का फॉलोअप आ जाएगा, हमें पता चल जाएगा, कंफर्म हो जाएगा कि अभी तो इसके ऊपर जाएगा, तब हम यहां से इसको ट्रेड करेंगे और इसका जो भी टारगेट रहेगा उसको अचीव करेंगे। लेकिन अभी फिर वही बात बता रहा हूं, इन पैटर्न को आपको ढूंढना पड़ेगा, है ना। ये बार बार नहीं बनते, हर पांच मिनट में, सात मिनट में, दस मिनट में नहीं बनेंगे। इनको बनने के लिए बहुत सारी कैंडल लगती है, बहुत सारा टाइम लगता है। लेकिन ये जब बनते हैं तो लगभग सात, मतलब दस में से सात से आठ बार ये अच्छा रिजल्ट देते ही देते हैं, इस बात को याद रखिएगा। अगला जो पैटर्न है इसी में, इसी में नहीं है। अब हम आगे कंटिन्यूएशन पैटर्न पर। देखिए हमने रिवर्सल पैटर्न देख लिए बुलिश के और बेरिश के, अभी हम देख रहे हैं कंटिन्यूएशन पैटर्न। कंटिन्यूएशन पैटर्न किसको कहते हैं कि मार्केट किसी एक साइड जा रहा था, रुका और फिर उसी साइड चला गया। अब यहां पर देखते हैं इसको, इसका एक ही पैटर्न सबसे बड़ा है और सबसे खास है, जिसको हम कहते हैं फ्लैग एंड पोल पैटर्न, है ना। या फिर कई सारे लोग इसको कंसोलिडेशन का भी पैटर्न कहते हैं कि मार्केट किसी एक ही जगह रुका, बहुत देर तक कंसोलिडेट किया, उसके बाद ऊपर की ओर या नीचे की ओर निकल गया। देखिए यहां पर ये जो है एक पोल मान लेते हैं, पोल मतलब खंबा मान लेते हैं। और खंबे के बाद क्या बनाया, कल पंद्रह अगस्त है, जब मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूं तो चौदह तारीख है। अब देखते हैं कि ये कब देखते हैं आप। तो यहां पर एक फ्लैग बनाया, यहां पर एक झंडा बनाया। तो जो लोग अभी वीडियो को देख रहे हैं वो कभी भी देख रहे हो, एक बार भारत माता की जय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा और आप बताइएगा कि आप भारत माता से कितना प्रेम करते हैं, ठीक है। तो यहां पर एक फ्लैग बना है, ये पोल है। जब भी इस फ्लैग का या कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट होगा, ब्रेकआउट होगा तब हमें यहां पे एंट्री बनानी रहेगी। और उसके बाद टारगेट क्या मिलेगा, तो इसके दो प्रकार के टारगेट होते हैं। पहला जो टारगेट होता है वो होता है इस फ्लैग की लंबाई। तो इस फ्लैग की लंबाई को कॉपी करके ऊपर ऐसा कर देंगे तो उतना कम से कम ये टारगेट देगा। और यदि ये टारगेट दे चुका है और उसके बाद भी और ऊपर जा रहा है तब टारगेट लगेगा यहां से लेके यहां तक जो लंबाई रहेगी इसको कॉपी करेंगे और यहां से पेस्ट कर देंगे हम, तो जितनी लंबाई आएगी ये लगभग उतना एक और पोल बना देगा और उतना टारगेट ये कम से कम देता है। लेकिन इसमें ये बात याद रखना है कि पहला टारगेट यही होगा, इतना ही होगा, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा, ये कौन सा पैटर्न है, फ्लैग एंड पोल पैटर्न, और ये क्या है, कंटिन्यूएशन पैटर्न है। अब किसी किसी बच्चे को हो सकता है समझ में नहीं आया हो तो एक चुटकी बजाएंगे और जल्दी से समझा देते हैं। देखो सबसे पहले हमने कौन से पैटर्न सीखे, रिवर्सल पैटर्न। रिवर्सल पैटर्न क्या होता है, मार्केट ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, और यहां पर कोई एक ऐसा पैटर्न बनाया जिससे हमें पता चले कि मार्केट अब नीचे आएगा। दूसरे में हमने क्या सीखा, हमने सीखा फिर से बेरिश रिवर्सल पैटर्न कि मार्केट नीचे आ रहा था, नीचे आ रहा था, नीचे आ रहा था, फिर हमने देखा कि कोई एक पैटर्न बनाएगा और उसके बाद मार्केट ऊपर निकल जाएगा। ये दो पैटर्न देखे, बुलिश रिवर्सल और बेरिश रिवर्सल, रिवर्सल के पैटर्न थे वो। लेकिन तीसरा जो पैटर्न देखा अभी हमने, तीन ही चीज सीखी आज हमने। तीसरा जो पैटर्न हमने देखा आज वो है कंटिन्यूएशन पैटर्न। कंटिन्यूएशन पैटर्न किसको बोलते हैं कि मार्केट ऊपर जा रहा है, फिर कहीं वेट किया, उसके बाद और ऊपर निकल गया, या फिर मार्केट नीचे आ रहा है, कहीं वेट किया और नीचे आ गया, तो इसको बोलते हैं कंटिन्यूएशन पैटर्न। कंटिन्यूएशन चाहे ऊपर की ओर हो चाहे नीचे की ओर हो। आई होप कि आपको ये बातें समझ में आ गई होगी और बड़ी ही आसानी से आप समझ गए होंगे। और देखते हैं कोई एग्जांपल है क्या। देखिए फ्लैग एंड पोल का ये वाला एग्जांपल है, तो वो वाला जो एग्जांपल है वो बुलिश का था और ये वाला बेरिश फ्लैग का एग्जांपल है। यहां पर भी देखिए एक पोल बना है, एक खंबा बना है, उसके बाद मार्केट ने क्या बनाया, एक झंडा बनाया और उसके बाद वापस से मार्केट नीचे आ गया। एंट्री कहां होगी, जैसे ही इस फ्लैग को तोड़ेगा, इस कैंडल में इस फ्लैग को तोड़ दिया है तो इसमें एंट्री होगी यहां पर, और उसके बाद टारगेट पहला यही रहेगा, इसकी जो लेंथ रहेगी इतने की, इसको कॉपी करके यहां पेस्ट कर देंगे, उतनी ही लंबाई का टारगेट देगा। और यदि मार्केट उससे भी आगे निकलता है तो फिर पूरे पोल की लंबाई को हम रखते हैं, उसका टारगेट देता है। और ये हम आपको एडवांस में सिखाएंगे, लेकिन अभी हम ये सब चीजों पर ध्यान नहीं देंगे, पैसा कमाना या फिर ट्रेड ले लेना, ये सब पे ध्यान नहीं देंगे। अभी हम पैटर्न सीखने पर ध्यान देंगे और ढूंढने पर और होमवर्क करने पर ज्यादा ध्यान देंगे, ताकि हम बहुत ही आसानी से चीजों को सीख पाए। ठीक है, अब आगे देखते हैं होमवर्क के लिए आपको क्या क्या दे दिया है, ध्यान से देखिएगा। बुलिश रिवर्सल पैटर्न ढूंढना है आपको, क्या क्या ढूंढना है, head and shoulder, double top और cup and handle. Bearish reversal होगा इसलिए याद रखिएगा। फिर बेरिश रिवर्सल पैटर्न में आपको क्या क्या ढूंढना है, आपको inverted inverted head and shoulder ढूंढना है या रिवर्सल हेड एंड शोल्डर ढूंढना है। इसके बाद डबल टॉप ढूंढना है और इसके बाद सॉरी ये शायद गलत लिखा गया है यहाँ पर, ये डबल टॉप है लेकिन ये डबल बॉटम है, यहाँ पर डबल बॉटम लिख लीजिएगा, यहाँ पर डबल बॉटम ढूंढना है। और कंटिन्यूएशन पैटर्न में आपको फ्लैग एंड पोल ढूंढना है। अब ये आप कितने ज्यादा से ज्यादा ढूंढते हैं या कितने ज्यादा ट्रेड करते हैं उस पर आपको पता चलेगा कि आप कितने शार्प होते जा रहे हैं इन पैटर्न्स को ढूंढने में, क्योंकि और कुछ नहीं है मार्केट में। जितना ज्यादा से ज्यादा आप, मैं सब बातों को भूल जाओ, आप तो इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर को भी एक सेकंड के लिए भूल जाओ, आप तो मेरे को ज्यादा से ज्यादा क्या ढूंढ के बता दो, डबल टॉप, ये वाला पैटर्न ढूंढ के बता दो कि कब कब मार्केट ऐसे में नीचे आया, और डबल बॉटम ढूंढ के बता दो। और एक और जो सबसे खास पैटर्न है वो है फ्लैग पैटर्न। आप कुछ मत करो, मैं आपसे कुछ नहीं चाहता हूं, आपसे सिर्फ इतना चाहता हूं कि आप डबल टॉप ढूंढ के बताओ मेरे को मार्केट में बहुत सारे, डबल बॉटम ढूंढ के बताओ और फ्लैग एंड पोल पैटर्न ढूंढ कर बताओ। जितने ज्यादा से ज्यादा हो सकते हैं उतने ज्यादा से ज्यादा ढूंढ के बताओ। अभी ध्यान से सुनना मेरी बात, जो व्यक्ति होमवर्क करेगा बहुत सारा बहुत सारा, क्योंकि जब मैं सीख रहा था तो मैंने पता नहीं कितने चार्ट देखे और कितने चार्टों में ये सारी चीजें ढूंढ के निकाली, और फिर जाके एक साल डेढ़ साल लगा, उसके बाद आज हमको बिना देखे समझ में आ जाता है कि अब तो डबल टॉप बनने वाला है, अब तो डबल बॉटम बनने वाला है, अब तो फ्लैग एंड पोल बना है, इसको ट्रेड करना है, इसको छोड़ना है। लेकिन ये बातें आपको तब समझ में आएगी जब आप बार बार होमवर्क करेंगे, बार बार आप उनके चार्ट ड्रॉ करेंगे। जितने भी बड़े बड़े ट्रेडर्स हैं या फिर स्टॉक मार्केट के ज्ञाता है, वो आपको बार बार एक ही चीज मिलते हुए कॉमन सुन, सुनने को मिल जाएगी उनके मुंह से। वो कहेंगे हमने रात रात भर बैठकर चार्ट पढ़े हैं। ये चार्ट पढ़े हैं का क्या मतलब होता है? क्या उसमें कुछ लिखा होता है जो पढ़ना होता है? बिल्कुल भी नहीं। चार्ट पढ़ने का मतलब यही होता है कि भैया कौन सा पैटर्न बनाया था, कब गिरा था, कब ऊपर गया था, कौन सा बुलिश रिवर्सल था, कौन सा बेरिश रिवर्सल था और कौन सा फ्लैग एंड पोल था, मतलब कंटिन्यूएशन पैटर्न था। सिर्फ इतनी ही बातों को देखने के लिए बार-बार चार्ट्स को पढ़ते हैं और पढ़ पढ़ के क्या होता है कि आपको वो पैटर्न जहां बनने होते हैं ना वहां दिखने लगते हैं। शुरुआत में नहीं दिखेंगे, जब आप मार्केट में लाइव बैठेंगे ना ऐसे तो दिख जाएंगे कि भैया ये बना यहां से ऊपर गया, ये बना इसके बाद नीचे गया, लेकिन लाइव मार्केट में जब मार्केट चल रहा होता है तब आपको डिसीजन लेना होता है कि ये वो पैटर्न है कि नहीं है, इसको ट्रेड करूं कि ना करूं, वहां कंफ्यूजन होता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं होमवर्क ज्यादा से ज्यादा करो। यहां पर मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिखा रहा हूं, इसकी इतनी सी वैल्यू रख लो, मतलब मैं आपसे कुछ नहीं ले रहा हूं, सिर्फ इतनी सी मेहनत आप कर लो ताकि आपका जीवन सफल हो जाए। यदि आपका जीवन सफल हो गया तो मेरा जीवन सफल हो गया, मैं ये मान लूंगा। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि ये वीडियोस कैसे लग रहे हैं। जिसने भी अभी तक हमारा टेलीग्राम वाला ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है वो प्लीज कर लीजिए, क्योंकि वहां पर आपको सारे होमवर्क मिल जाते हैं, सारे के सारे नए वीडियोस मिल जाते हैं और भी बहुत सारी चीजें हम लेकर आने वाले हैं, वो सब मिल जाएगी। जो भी नया व्यक्ति है जिसने डीमेट अकाउंट अभी तक नहीं खुलवाया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां जाकर अपना डीमेट अकाउंट जरूर खुलवा लो। दस पंद्रह दिन में खुलवा लो याद से, क्योंकि उसके बाद हम कुछ कमाल की चीजें करने वाले हैं जो कि मैं अभी आपके लिए सरप्राइज है वो बाद में बताऊंगा, ठीक है। और अभी तक की क्लासेस, ये चार क्लासेस हो चुकी है, कोई भी डाउट हो, कोई भी शंका हो कि हमें ये समझ नहीं आया, ये समझ नहीं आया, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। मैं एक स्पेशल लाइव सेशन कर लूंगा, या तो आपके क्वेश्चन आंसर देने के लिए, या स्पेशल वीडियो बना दूंगा जहां पर हर एक बात का मैं आपका जवाब दे दूंगा। और लास्ट में जाते जाते आपसे सिर्फ एक छोटी सी नाराजगी है कि आप वीडियो देख तो लेते हैं, लेकिन वो फ्री वाला जो लाइक का बटन है जिसमें आपके कोई पैसे नहीं लग रहे हैं, मेरी इतनी मेहनत लग रही है, तो उसका एक छोटा सा रिवॉर्ड तो दे दीजिए। आप लाइक कर दीजिएगा उस वीडियो को, शेयर जरूर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में प्यार तो दीजिए। भैया इतने सारे लोग वीडियो देख रहे हैं लेकिन कमेंट चार सौ, पांच सौ, छह सौ ही, ये कैसी बात है? क्या आप लोग को कुछ, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है? तो मुझे बताइए, प्यार नहीं दे पा रहे क्या आप? शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अपना कंट्रीब्यूशन दीजिए ताकि मैं और पावरफुल वीडियोस आप लोगों के लिए बनाता रहूं। चलिए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।